नमस्कार साथियों, एलएम Geography के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप लोगों का स्वागत और अभिनंदन। हम लोग बात कर रहे हैं समान पात्रता परीक्षा 2024 की कि सीईटी ग्रेजुएशन लेवल 2024 में भारत के भूगोल के जो टॉपिक्स आपके सिलेबस में दे रखे हैं उन टॉपिक के आधार पे किस प्रकार से हमें प्रश्न पूछे जा सकते हैं। और उसी श्रृंखला में हम बात कर रहे हैं भारत के भू आकृति प्रदेश कि भारत के भू आकृति प्रदेश में हम उत्तरी पर्वतीय प्रदेश, उत्तर के विशाल मैदान, प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश और तटीय प्रदेश एवं द्वीप समूह का अध्ययन करते हैं और उनसे या उन टॉपिक से किस प्रकार से प्रश्न पूछे जा सकते हैं उन पर हम लोग बात कर रहे हैं। तो शुरुआत करते हैं आज के सेशन की कि किस तरह से हमें भारत के भू आकृति प्रदेश को लेकर प्रश्न पूछे जाने की संभावना है। सबसे पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से पश्चिमी तटीय प्रदेश का भाग नहीं है। ए काकरापार तट, बी कोंकण तट, सी बोंगा तट, डी मालाबार तट। तो देखिए सबसे पहले तो बात करें भारत का तटीय प्रदेश, और भारत के तटीय प्रदेश को हम दो भागों में विभाजित करते हैं। एक कहलाता है पश्चिमी तटीय प्रदेश और दूसरा कहलाता है पूर्वी तटीय प्रदेश। अब यहां पे समझना कि पश्चिमी तटीय प्रदेश इसका विस्तार गुजरात से केरल तक है और इसका विस्तार पश्चिम बंगाल से तमिलनाडु तक है। और जो पश्चिमी तटीय प्रदेश जिसका विस्तार गुजरात से केरल तक है, इसको लेके अलग-अलग भागों में हम विभाजित करते हैं। काकरापार तट, सौराष्ट्र तट, कोंकण तट, कन्नड़ तट और मालाबार तट। जबकि पूर्वी तटीय प्रदेश को हम बोंगा तट, उत्तरी सरकार तट और कोरोमंडल तट के रूप में हम लोग विभाजित करते हैं। तो इस तरह से भारत के तटीय प्रदेश का जब हम विभाजन करते हैं तो काकरापार तट यह पश्चिमी तट पर आता है, कोंकण तट यह पश्चिमी तट का भाग है और मालाबार तट यह पश्चिमी तट का भाग है, जबकि बोंगा तट जो है यह पूर्वी तट का भाग है। तो इसका सही उत्तर क्या है? सी, बोंगा तट। कि निम्नलिखित में से पश्चिमी तटीय प्रदेश का भाग कौन सा नहीं है? तो बोंगा तट पश्चिमी तटीय प्रदेश का भाग नहीं है। अब बात करते हैं इन तटीय प्रदेशों को लेके किस तरह से हमें एग्जाम में प्रश्न पूछे जा सकते हैं, उन पर भी बात करते हैं। तो देखिए, यह जो है प्रायद्वीपीय भारत है और यह पूरा पूरा भारत का जो है तटीय प्रदेश है। इसमें यह जो भाग है पश्चिमी तटीय प्रदेश और यह पूर्वी तटीय प्रदेश है।
और यह पूर्वी तटीय प्रदेश। अब यहां से जो प्रश्न हमें एग्जाम में पूछे जाते हैं उन पर बात करते हैं। सबसे पहले जो प्रश्न पूछा जाता है वह पूछा जाता है काकरापार तट। अब ये जो काकरापार तट है यह गुजरात का तटीय प्रदेश, जो गुजरात का तटीय प्रदेश है यह पूरा क्या कहलाता है? काकरापार तट के रूप में जाना जाता है। तो कई बार प्रश्न आता है कि गुजरात के तटीय प्रदेश को क्या कहा जाता है, तो काकरापार तट के रूप में हम लोग जानते हैं। उसके बाद आता है कोंकण तट। जो कोंकण तट है यह महाराष्ट्र का महाराष्ट्र का जो तटीय प्रदेश है वह कोंकण तट के रूप में जानता है, जो कि गुजरात से शुरू होता है और गोवा तक, यानी कि महाराष्ट्र का पूरा जो है तटीय भाग आता है। इसके बाद आता है कन्नड़ तट। और यह कर्नाटक का तटीय प्रदेश जो कि गोवा से लगाकर मंगलोर तक है, इसे कहा जाता है कन्नड़ तट, जो कि कर्नाटक का तटीय भाग। और इसके बाद आता है वह है मालाबार तट, यह केरल का तटीय प्रदेश। इस तरह से जो है हमें तटीय प्रदेश को लेके भी प्रश्न पूछा जाता है कि गुजरात का तटीय प्रदेश क्या कहलाता है, महाराष्ट्र का तटीय प्रदेश क्या कहलाता है, कर्नाटक कर्नाटक का तटीय प्रदेश क्या कहलाता है और केरल का तटीय प्रदेश क्या कहलाता है। उसी प्रकार जब हम पूर्वी तट की बात करते हैं तो कोरोमंडल तट, यहाँ तमिलनाडु का जो तटीय प्रदेश है वह कोरोमंडल कहलाता है। और उसके बाद उत्तरी सरकार तट, ओडिशा और आंध्र प्रदेश का तटीय प्रदेश उत्तरी सरकार। और उसके बाद है बोंगा तट, यहाँ पश्चिमी बंगाल का तटीय प्रदेश क्या कहलाता है? बोंगा तट कहता है। यानी कि जो पूर्वी तटीय भाग है या तटीय प्रदेश है उसे तीन भागों में बांटा गया है, जबकि जो पश्चिमी तटीय भाग है उसे हम जो है चार भागों में बांटते हैं। अब यहां से सबसे ज्यादा एग्जाम में जो प्रश्न आते हैं वह कोरोमंडल तट से और मालाबार तट से पूछा जाता है। कोरोमंडल तट से जो सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न आता है वह आता है मानसून से कि शीतकालीन उत्तर पूर्वी मानसून, कि भारत में शीतकालीन उत्तर पूर्वी मानसून से वर्षा कहाँ होती है। और जब तटीय प्रदेशों से पूछा जाता है तो इसका सही उत्तर है कोरोमंडल तट, जो कि शीत ऋतु में उत्तर पूर्वी मानसून से वर्षा प्राप्त करता है। जबकि दूसरा जो सबसे प्रमुख मानसून से प्रश्न आता है वह मालाबार तट से आता है, जो कि ग्रीष्मकालीन दक्षिण पश्चिम मानसून से सबसे पहले वर्षा प्राप्त करने वाला क्षेत्र है। हालांकि अंडमान निकोबार में होती है, लेकिन भारत की जब हम मुख्य भूमि की बात करते हैं तो सबसे पहले किस मानसून से? ग्रीष्मकालीन दक्षिण पश्चिम मानसून, ग्रीष्मकालीन दक्षिण पश्चिम मानसून। ग्रीष्मकालीन दक्षिण पश्चिम मानसून से सबसे पहले वर्षा प्राप्त कौन करता है? मालाबार तट, जो कि केरल राज्य का तटीय प्रदेश है। इस प्रकार से उसके बाद जो प्रश्न आते हैं वह आते हैं ऊर्जा संसाधन में से, और उसमें आता है कि भारत में जो सर्वाधिक पेट्रोलियम उत्पादक क्षेत्र है बॉम्बे हाई, वह किसका भाग है? तो वह कोंकण तट का भाग है, यानी कि महाराष्ट्र का तटीय प्रदेश है, जहां से सबसे ज्यादा हम पेट्रोलियम प्राप्त करते हैं। तो इस तरह से इनकी जो इंपॉर्टेंस है, जिसकी ज्यादा इंपॉर्टेंस है, जिसकी ज्योग्राफिकल इंपॉर्टेंस ज्यादा है, उसको Geography के भारत के भूगोल के अंतर्गत पूछने की सबसे प्रमुख संभावना। क्लियर? चला आगे बात करते हैं अगले प्रश्न की। निम्नलिखित में से कयाल का संबंध है? ए कश्मीर घाटी, बी गंगा ब्रह्मपुत्र का मैदान, सी उत्तरी सरकार, डी मालाबार तट। यानी कि कयाल, सबसे पहले तो आपको यह पता होना चाहिए कि कयाल किसे कहते हैं। तो कयाल जो है, कयाल यह मालाबार तट पर पाई जाने वाली लवणीय या खारे पानी की झीलें जिन्हें पच जल क्षेत्र। क्या कहा जाता है? पच्छ जल क्षेत्र या कयाल कहते हैं। अब ये कहां पाई जाती है कि मालाबार तट, यानी कि जो केरल में तटीय किनारे सहारे सहारे जो खारे पानी की झीलें पाई जाती है उन्हें कयाल कहा जाता है। तो इसका सही उत्तर क्या हो गया? डी, यानी कि कयाल का संबंध किससे है?
मालाबार तट केरल से है। राज्य पूछे तो केरल, तट पूछे तो मालाबार तट। अब इसके एग्जाम्पल कौन कौन से हैं तो देखिए, मालाबार तट पर जो कयाल है उन कयाल में सबसे पहला है पुनामदा कयाल है, अष्टमुदी कयाल है, जो कि खारे पानी की या लवणीय झील है। अब यहां से एक और प्रश्न पूछा जाता है लैंगून। अब समझना यहां से जब लैंगून शब्द आए, लैंगून, तो यहां कहां पे उत्तरी सरकार तट या पूर्वी तट पर पाई जाने वाली लवणीय या खारे पानी की झीलें कि जो उत्तरी सरकार तट, जो कि ओडिशा और आंध्र प्रदेश का तटीय भाग है, या पूर्वी तट पर जो खारे पानी की झीलें पाई जाती हैं उन्हें क्या कहा जाता है? लैंगून कहा जाता है। जिसका एग्जाम्पल जब हम पढ़ते हैं तो इसमें एक तो है चिल्का झील है, पुलिकट झील है, कोलेर। ये जितनी भी झीलें हैं यह सब किसका? लैंगून का एग्जाम्पल है। अब ध्यान रखना, कयाल और लैंगून दोनों ही खारे पानी की झीलें हैं, लेकिन कयाल कहां पर हैं? जो मालाबार तट के सहारे या केरल राज्य में जो खारे पानी की झीलें पाई जाती है उन्हें हम कयाल कहते हैं। और जो ओडिशा और आंध्र प्रदेश में जो खारे पानी की झीलें जो पश्चिमी तट पर, उत्तरी सरकार तट पर जो पाई जाती है, उन्हें क्या कहा जाता है? लैंगून कहा जाता है। और चिल्का झील जो कि भारत में सबसे बड़े लैंगून का उदाहरण है और इसे भारत की पहली रामसर साइट यानी कि आर्द्र भूमि क्षेत्र वेटलैंड एरिया घोषित किया गया था, यानी कि नम भूमि क्षेत्र घोषित किया गया था सबसे पहले। तो यह राजस्थान की, सॉरी, भारत की पहली रामसर साइट है। जबकि जब हम राजस्थान की बात करते हैं तो राजस्थान में केवलादेव घना पक्षी विहार को राजस्थान की पहली रामसर साइट आर्द्र भूमि क्षेत्र घोषित किया गया। तो इसलिए ध्यान रखना, चिल्का झील का प्रश्न हमें रामसर साइट को लेकर पूछे जाने की संभावना ज्यादा है या फिर लैंगुन झील के रूप में पूछा जाता है। जबकि अष्टमुदी है, पुनामदा जो है यह कयाल के रूप में, खारे पानी की झीलों के रूप में पूछा जाता है। तो इस तरह से हमें एग्जाम में पूछा। अब बात करते हैं कश्मीर घाटी की। कश्मीर घाटी में जो हिमानीकृत मैदान पाए जाते हैं उन्हें कहा जाता है करेवा। यहां ध्यान रखना, यदि आपसे पूछा जाए कि करेवा का संबंध किससे है, तो करेवा का जो संबंध है वह कश्मीर घाटी से, जो हिमानीकृत मैदान है, उपजाऊ मैदान है, जिसमें जायत्री है, ये अंजीर है, अखरोट है, यह सबसे ज्यादा इसी करेवा क्षेत्र में पाया जाता है, यानी हिमानीकृत उपजाऊ मैदान जो कश्मीर घाटी में स्थित है। इसी प्रकार उत्तरी सरकार पे तो हमने अध्ययन किया, क्या पाया जाता है? लेंगुन। उत्तरी सरकार से आएगा तो किसका आएगा? लेंगुन से। और गंगा और ब्रह्मपुत्र के मैदान का जब भी प्रश्न आता है तो यहां से संबंध है सुंदरवन डेल्टा। सुंदरवन डेल्टा जो कि विश्व का सबसे बड़ा नदी डेल्टा है, जिसका निर्माण गंगा और ब्रह्मपुत्र के द्वारा किया जाता है। तो इस तरह से हर एक भौतिक प्रदेश में जो भी प्रमुख विशेषताएं, उन विशेषताओं के आधार पर हमें एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है। करेवा को कई बार पूछा गया है, कयाल भी कई बार एग्जाम में आई है। और इसीलिए जब भी हम ग्रेजुएशन लेवल के पेपर्स देखते हैं भारत के भूगोल से, तो जो जिस भौतिक प्रदेश की विशेषता होती है उस विशेषता को एग्जाम में पूछा जाता है। क्लियर? चला आगे बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला है, निम्नलिखित में से समुद्र तल से सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित है। A Guru Shikhar, B Doddabetta, C Pachmarhi, D Anamudi. अब आपको बताना है कि निम्न में से समुद्र तल से सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित है। अब यहां पर ध्यान रखना कि कोई भी उच्चावच है उसका निर्धारण समुद्र तल से किया जाता है। अब समझना यहां से यहां है धरातल, यहां है समुद्र तल। अब हम एक एक को लेके बात करते हैं। सबसे पहले गुरु शिखर, यहां है जिसकी समुद्र तल से जो ऊंचाई है वह है 1722 मीटर और यह अरावली की सर्वोच्च चोटी है। उसके बाद दूसरी है डोडा बेटा, यहां है और इसकी समुद्र तल से जो ऊंचाई है वह है 2637 मीटर। इसके बाद तीसरी है पचमढ़ी, इसकी समुद्र तल से ऊंचाई है 1350 मीटर। और उसके बाद है इसकी समुद्र तल से ऊंचाई है 2695 मीटर, अनाईमुडी। अब आपको क्लियर हो चुका होगा कि निम्नलिखित में से समुद्र तल से सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित है, तो इसका सही उत्तर क्या होगा? डी, अनाईमुडी। यह इन चारों में से सबसे ऊंची है। क्लियर हो गया? अब इनकी क्या विशेषता है आप समझना यहां से कि गुरु शिखर जो है यह अरावली की सर्वोच्च चोटी, ये ध्यान रखना, गुरु शिखर अरावली पर्वतमाला की सर्वोच्च चोटी है जो कि राजस्थान के सिरोही जिले में स्थित है, माउंट आबू सिरोही में। डोडा बेटा की बात करें तो यहां नीलगिरी की पहाड़ियों की सर्वोच्च चोटी है और यहां प्रायद्वीपीय भारत यानी कि दक्षिण भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी मानी जाती है। इसके बाद है पंचमढ़ी। पंचमढ़ी जो है यहां महादेव की पहाड़ियों में महादेव की पहाड़ियों की जो सर्वोच्च चोटी है धूपगढ़, उसके समीप स्थित है पंचमढ़ी, जो कि मध्य भारत का स्वास्थ्य वर्धक स्थल या हिल स्टेशन के रूप में हम लोग जानते हैं। और अनाईमुडी यहां अनामलाई पहाड़ियों की सर्वोच्च चोटी और अनाईमुडी अन्नामलाई पहाड़ियों की सर्वोच्च चोटी है। साथ ही साथ प्रायद्वीपीय भारत की या दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है अनाईमुडी और दूसरी सबसे ऊंची चोटी है वह है डोडा बेटा। और इनको लेके बहुत बार एग्जाम में प्रश्न पूछे गए हैं, लेकिन सामान्यतः जब पिछले प्रश्नों का अध्ययन करते हैं तो प्रश्न हमें पूछे गए हैं नीलगिरी की पहाड़ियों की सर्वोच्च ऊंची चोटी कौन सी है, या फिर प्रायद्वीपीय भारत की सर्वोच्च ऊंची चोटी कौन सी है, या सतपुड़ा श्रेणी की सर्वोच्च ऊंची चोटी कौन सी है, या अरावली की सर्वोच्च ऊंची चोटी कौन सी है। लेकिन वर्तमान में जब प्रश्नों की प्रकृति में परिवर्तन हो रहा है तो निश्चित रूप से अब जो प्रश्न हमें समुद्र तल की ऊंचाई के आधार पर पूछे जाते हैं और यह वही विद्यार्थी सही कर पाते हैं जिन्होंने कॉन्सेप्ट के आधार पर पढ़ा है। और ये चारों ही जो पर जो श्रेणियां हैं यह अपनी विशेषता के कारण जानी जाती है। अरावली जो कि विश्व की सबसे प्राचीन वलित पर्वतमाला के रूप में जानी जाती है। सतपुड़ा जो पर्वत है, जो महादेव की पहाड़ी है, जो सतपुड़ा श्रेणी का भाग है, यह भारत में एक भ्रंशोत पर्वत का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण माना जाता है। और नीलगिरी की पहाड़ियां यह पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट का जंक्शन जाना जाता है। और अन्नामलाई की पहाड़ियां यह प्रायद्वीपीय भारत की सबसे ऊंची पहाड़ियां हैं, जिसकी सबसे ऊंची चोटी अनाईमुडी, जो कि दक्षिण भारत या प्रायद्वीपीय भारत की सबसे ऊंची चोटी है, प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश की भी सबसे ऊंची चोटी है। और इसीलिए वर्तमान में उन्हें ही एग्जाम में पूछा जाता है जिनकी सबसे ज्यादा भौगोलिक विशेषताएं और जिस तरीके से हमें प्रश्न पूछे जाने की संभावना है उन पर हम लोग चर्चा कर रहे हैं। क्लियर? चलाएंगे, बात करते हैं अगले प्रश्न की। निम्नलिखित में से प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश की सर्वोच्च चोटी है। ए कलसुबोई, बी सद्भावना चोटी, सी अरमाकोंडा और डी धूपगढ़। अब आपको बताना है इनमें से प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश की सर्वोच्च चोटी कौन सी। आप समझना, यदि हम प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश की चोटियों की बात करें तो उनमें प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश की प्रमुख चोटियां कौन सी है, पहले तो आपको ये क्लियर होना चाहिए और किसका वह भाग है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं तो उनमें पहला नाम आता है अनाईमुडी, जो कि प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश की सर्वोच्च चोटी है। उसके बाद दूसरा है डोडा बेटा, जो कि प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। यहां तक तो क्लियर हो गया। इसके बाद तीसरी जो आती है वह है कुद्रेमुख, जिसकी ऊंचाई अठारह सौ बानवे मीटर है। उसके बाद यदि आती है तो वह है 1722 मीटर। उसके बाद यदि बात करें तो अरमाकोंडा, जिसकी ऊंचाई है 1680 मीटर। उसके बाद कालसुबई, जिसकी ऊंचाई है 1646 मीटर। उसके बाद है 1350 मीटर। उसके बाद है अमरकंटक 1050 मीटर। और उसके बाद है सात सौ बावन मीटर। तो यह प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश की प्रमुख चोटियाँ हैं जिनकी ऊंचाई के बारे में हमने चर्चा। अब प्रश्न क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश की सर्वोच्च चोटी कौन सी है? अब एक एक को लेके बात करें। सबसे पहले हम बात करें कालसुबई की, तो कालसुबई जो है यह 1646 मीटर है। सद्भावना चोटी यानी कि कालनूर को सद्भावना चोटी कहते हैं, ये ध्यान रखना। इसे ही क्या कहा जाता है? सद्भावना चोटी कहा जाता है और इसकी ऊंचाई है सात सौ बावन मीटर। इसके बाद तीसरी जो है वह है अरमाकोंडा, जिसकी ऊंचाई है 1680 मीटर। और उसके बाद है धूपगढ़, जिसकी ऊंचाई है 1350 मीटर। तो अब आपको क्लियर हो चुका होगा कि निम्नलिखित में से प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश की सर्वोच्च चोटी कौन सी होगी? अरमाकोंडा। यह इन चारों में से प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश की सर्वोच्च चोटी। क्लियर हो गया। अब दूसरा और सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न कि यह जो चोटियां हैं यह कहां पर स्थित है? तो देखिए सबसे पहले हम बात करें धूपगढ़ की, तो धूपगढ़ जो है यह सतपुड़ा श्रेणी में महादेव की पहाड़ियों में स्थित है। इसके बाद है अरमाकोंडा जो है यह यह पूर्वी घाट की सर्वोच्च चोटी है। सद्भावना चोटी जिसे हम कालनूर के नाम से जानते हैं, यह विंध्याचल श्रेणी में भंडारे की पहाड़ियों में स्थित है। और कल सुबह यह पश्चिमी घाट में उत्तरी सह्याद्री में स्थित है। तो इस प्रकार से आपको प्रश्न जो प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश की चोटियों को लेके पूछा जाता है उनमें सबसे प्रमुख है कि प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश की सर्वोच्च चोटी कौन सी है? अनाईमुडी, जो कि अन्नामलाई की पहाड़ियों में स्थित है। दूसरी सबसे ऊंची चोटी डोडा बेटा, जो कि नीलगिरी की पहाड़ियों में है। और तीसरी सबसे ऊंची चोटी कुद्रेमुख, यह पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी है, जो कि दक्षिणी सह्याद्री का भाग है। गुरु शिखर यह अरावली पर्वतीय प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी है। और इसका जो प्रश्न हमें एग्जाम में पूछा जाता है कि हिमालय और पश्चिमी घाट के मध्य सर्वोच्च ऊंची चोटी कौन सी है, तो वह गुरु शिखर, जो कि अरावली का भाग है।
अरमाकोंडा यहां पूर्वी घाट की सर्वोच्च ऊंची चोटी है और कल सुबह यह पश्चिमी घाट में उत्तरी सह्याद्री की सर्वोच्च चोटी। ध्यान रखना, पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी तो कुद्रेमुख है, क्योंकि पश्चिमी घाट को हम दो भागों में बांटते हैं, उत्तरी सह्याद्री और दक्षिणी सह्याद्री। तो उत्तरी सह्याद्री की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? कालसुबई है। इसके बाद आता है धूपगढ़, यहां सतपुड़ा श्रेणी की सर्वोच्च ऊंची चोटी है और सतपुड़ा श्रेणी में जो राजपीपला की पहाड़ियां, सतपुड़ा की पहाड़ियां, महादेव की पहाड़ियां और मैकाले की जो पहाड़ियां आती है उनमें सबसे ऊंची जो है महादेव की पहाड़ी है और महादेव की पहाड़ी की सर्वोच्च ऊंची चोटी कौन सी है? धूपगढ़। इसके बाद आता है अमरकंटक। अमरकंटक सतपुड़ा श्रेणी में जो मैकाले की पहाड़ियां हैं उन मैकाले की पहाड़ियों की सर्वोच्च ऊंची चोटी है। और कालनूर, जिसे सद्भावना चोटी कहते हैं, यह विंध्याचल श्रेणी में जो भंडारे की पहाड़ियां हैं उनकी सबसे ऊंची चोटी है। विंध्याचल श्रेणी में जोबट हिल आता है, विंध्याचल की पहाड़ियां आती हैं, भंडारे की पहाड़ियां हैं और कैमूर की पहाड़ियां, उनमें भंडारे की पहाड़ियों की सर्वोच्च ऊंची चोटी या विंध्याचल श्रेणी की सर्वोच्च ऊंची चोटी कालनूर है, जिसे सद्भावना या गुडविल शिखर के नाम से हम लोग जानते हैं। क्लियर? चला आगे बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश से शिलांग के पठार को अलग करने वाली भौगोलिक संरचना है। A Indo Tsangpo suture zone, B Narmada नदी घाटी, C Delhi Cuttack, D Malda gap. अब आपको क्लियर होना चाहिए कि प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश और श्रीलंका पठार इनको अलग कौन करता है, तो इसको समझने की कोशिश करना। <coughs> यहां है पठार और यहां पर जो पहाड़ियां हैं इन्हें कहा जाता है राजमहल की पहाड़ियां और यहां है शिलोंग का पठार। अब इन दोनों को जो अलग करने वाली भौगोलिक संरचना है इसे कहा जाता है क्या कहा जाता है? मालदा गैप। तो इसका सही उत्तर क्या हो गया? डी, कि प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश से शिलांग को पठार, क्योंकि शिलांग का पठार भी प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश का ही भाग है, लेकिन वह इस मालदा गैप से प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश से क्या होता है? अलग। अब इस मालदा गैप यहां पर आपको गारो की, खासी की और जयंती की पहाड़ियां, तो यह जो गारो की इधर गारो की पहाड़ियां हैं और इधर राजमहल की पहाड़ियां हैं, इसीलिए इस मालदा गैप को राजमहल गारो गैप भी कहा जाता है। यह ध्यान रखना, राजमहल गारो गैप या मालदा गैप जो है यह प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश, जो यह पूरा प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश है, इससे शिलांग के पठार जो मेघालय में स्थित है, जो मेघालय का पठार है, उसको अलग करती है। क्लियर हो गया। अब बात करते हैं इंडो सांगपो सच्चर जोन, यह किसे का यह अलग करता है? तो देखिए यहां पर है पार हिमालय और यहां पर है महान हिमालय, और इनको जो अलग करता है वह है इंडो सांगपो तो इंडो सांगपो सच्चर जोन किसे अलग करता है? यह पार हिमालय, जिसे हम ट्रांस हिमालय और जो महान हिमालय है हिमाद्री वृहद हिमालय, उसे क्या करता है? अलग करता है। क्लियर। उसके बाद दूसरी है नर्मदा नदी घाटी। अब यह किसे अलग करती है? तो नर्मदा नदी घाटी जो है यहां पर तो विंध्याचल श्रेणी है, यह कौन सी है? विंध्याचल श्रेणी, और यहां पर है, यहां है सतपुड़ा श्रेणी। विंध्याचल श्रेणी और सतपुड़ा श्रेणी के मध्य जो इसे कहा जाता है नर्मदा नदी घाटी या नर्मदा रिफ्ट वैली, जो कि सतपुड़ा श्रेणी और विंध्याचल को क्या करती है, अलग करती है। इसके बाद है दिल्ली कटक। अब दिल्ली कटक जो है यह इस तरह से पहाड़ी क्षेत्र है, इसके एक और गंगा का मैदान है तो एक और पंजाब का मैदान है। तो पंजाब के मैदान को गंगा के मैदान से अलग जो करता है वह है दिल्ली कटक। अब आपको एक एक पॉइंट क्लियर हो चुका होगा कि इंडो सांगपो सच्चर जोन किसे अलग करता है, तो यह हिमालय में पार हिमालय और महान हिमालय को अलग करता है। नर्मदा नदी घाटी यह प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश में विंध्याचल श्रेणी को सतपुड़ा श्रेणी से अलग करती है। इसके बाद है दिल्ली कटक, यह उत्तर के विशाल मैदान में पंजाब के मैदान को गंगा के मैदान से अलग करता है। और मालदा गैप यह प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश से शिलांग के पठार को अलग करता है। इस प्रकार से दो भौगोलिक क्षेत्रों को अलग करने वाले भौगोलिक प्रदेश को या भौगोलिक संरचना को हमें एग्जाम में पूछा जा सकता है और जिस तरीके से एग्जाम में प्रश्न आने की संभावना है उसी के अनुसार हम लोग जो है एक एक टॉपिक का विस्तार से अध्ययन कर रहे हैं। क्लियर? आज भी हमने भारत के भू आकृति प्रदेशों के संबंध में चर्चा की और आगे की क्लास में भी हम भारत के भू आकृति प्रदेशों के बारे में महत्वपूर्ण प्रश्नों पर जो है चर्चा करेंगे। आज समय के अभाव में क्लास थोड़ी सी कम हो रही है, लेकिन इसी सेशन को आगे हम निरंतर इसी प्रकार से जारी रहेंगे और अगली क्लास में भी हम भारत के भू आकृति प्रदेश, जिसमें हिमालय की प्रमुख चोटियाँ हैं, हिमालय का जो प्रादेशिक वर्गीकरण है, हिमालय में स्थित प्रमुख दर्रे हैं, प्रायद्वीपीय भारत के प्रमुख दर्रे हैं, प्रमुख द्वीप समूह हैं। उत्तर के विशाल मैदान को लेकर जो प्रश्न हमें एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, जितने भी प्रश्न जो भू आकृति प्रदेशों को लेकर एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं, उन पर हम आगे और चर्चा करेंगे। तो नेक्स्ट टॉपिक भी आपका क्या रहेगा, भारत के भू आकृति प्रदेश रहेंगे, जिसके बारे में हम अगली क्लास में चर्चा करने वाले हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास। लेकिन उससे पहले एक निवेदन कि जो विद्यार्थी इस क्लास को देख रहे हैं, देखने के साथ अपने नोट्स तैयार कर रहे हैं और साथ ही साथ अपना मूल्यांकन कर रहे हैं, उन विद्यार्थियों से निवेदन है कि वह स्वयं भी पढ़ें और आपके साथी जो तैयारी कर रहे हैं उनको भी निश्चित रूप से बताएं, क्योंकि यह जो समान पात्रता परीक्षा सीईटी 2024 जो कि सितंबर माह में होने वाली है, इसमें यदि कोई विद्यार्थी पीछे रह गया तो निश्चित रूप से वह कहीं न कहीं पटवारी, ग्राम सेवक, छात्रावास अधीक्षक, महिला सुपरवाइजर, ऑब्जर्वर या अन्य कोई भी जो एग्जाम सीईटी के माध्यम से होने वाले हैं उनमें वह पार्टिसिपेट नहीं कर पाएगा और हो सकता है कि वह जो बनना चाहता था वह नहीं बन सकता, उनके लक्ष्य में कहीं न कहीं अवरोध आने की संभावना है। इसलिए साथियों, अपने जितने भी साथी हैं उन सबको जो है कहें कि एलएम Geography के यूट्यूब चैनल पर LEARN WITH MADHUSUDAN SIR जो यूट्यूब चैनल है वहां पर भारत के भूगोल को लेके अभी सीईटी के अनुसार जो है नियमित एमसीक्यू बैच जो कि पूर्ण रूप से निःशुल्क है उपलब्ध करवाया जा रहा है। और भारत के भूगोल के बाद में राजस्थान का भूगोल, राजस्थान की अर्थव्यवस्था और करंट को लेके जितने भी प्रश्न एग्जाम में पूछे जा सकते हैं उन पर हम लोग विस्तार से चर्चा करेंगे। तो साथियों, आप इस क्लास को अपने दूसरे साथियों को जरूर बताएं, उनके साथ शेयर करें और साथ ही साथ इसमें जो भी आपके पॉजिटिव कमेंट्स है वह कमेंट्स जरूर करें, ताकि आपका पॉजिटिव एनर्जी हमें पॉजिटिव एनर्जी देंगी और पॉजिटिव एनर्जी सदैव पॉजिटिव रिजल्ट देगी। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आज के लिए इतना ही। Thank you.